नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, जुलाई का महीना प्रारंभ हो चुका है और ऐसे में कुंभ राशि वाले जातकों के लिए यह महीना कैसा रहेगा, विशेष रूप से हमारा आपको यह बताने का मकसद रहेगा कि आप किस आदमी का साथ आपको इस महीने बर्बाद कर सकता है, किस आदमी के साथ आप अपने संबंधों को तोड़ दें ताकि आपको भविष्य में इससे परेशानियां उत्पन्न न हो और जिस भी प्रकार की जो भी तकलीफें आप झेल रहे हैं, जिस भी प्रकार की जो भी समस्याएं आप परेशान कर रही हैं, या धन से जुड़ी, वैवाहिक जीवन से जुड़ी, पारिवारिक जुड़ी या फिर व्यापारिक माध्यम से जुड़ी किसी भी प्रकार के कोई भी क्षेत्र से जुड़ी जो भी आपकी आर्थिक तंगियां हैं, जो भी आपकी समस्याएं हैं, वो किस प्रकार से दूर हो सकता है और किस व्यक्ति के कारण आपके जीवन में तकलीफें आ रही हैं, आपको हम इसी टॉपिक पर विशेष रूप से यह हमारा वीडियो फोकस रहेगा। इसलिए मित्रों, आप पूरी वीडियो को अवश्य देखें तथा पूरी वीडियो में बताई जाने वाली जानकारियों को समझने का जरूर प्रयास करें, क्योंकि अगर आप नहीं समझ सकते तो ऐसे में हमारे द्वारा बताई गई जानकारी असफल हो जाएंगी। इसलिए पूरा ध्यान से बताई जाने वाली जानकारियों को समझें और अपने जीवन में जो भी आपके क्रियाकलाप हो रहे हैं उन्हीं विषयों में हम ज़्यादातर फोकस करेंगे। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट रहेंगी कि आप बताई गई जानकारियों को अपने जीवन से रिलेट करके अवश्य देखें। आप पूरी वीडियो देखेंगे तभी हमारे द्वारा कही गई बातों का पूरी तरह से आप विश्लेषण कर सकते हैं और अपने उस आदमी तक पहुंच सकते हैं जिनसे आपका यह रिश्ता बर्बाद कर रहा है, आपका यह पूरा महीना भी बर्बाद कर सकता है और पिछले भी आपका आने वाला समय बर्बाद कर चुका है और जो आपका भविष्य में आने वाला समय रहेगा वो भी बर्बाद कर सकता है। इसलिए इस आदमी का साथ आपको अवश्य ही छोड़ देना बेहतर रहेगा। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि यह जो हमारा वीडियो है ये तीन टॉपिक को विशेष रूप से कवर करेंगे। पहला है पारिवारिक जीवन, व्यावसायिक जीवन और आपका जो वैवाहिक जीवन है, जो आप शादीशुदा हैं तथा जो लोग प्रेम संबंध में हैं उन लोगों के लिए विशेष रूप से, और चाहे आपका लव लाइफ हो, व्यापार हो या फिर आपका पारिवारिक जीवन हो, किस प्रकार से ग्रसित कर रहा है या किस प्रकार से इसमें चल रहे संबंधों में आ रही रुकावटें, आपके व्यापार में आ रही समस्याएं किस प्रकार से दूर होंगे, हम इसी विषयों में जानकारी आपको देंगे। इसलिए आपसे विनती है कि वीडियो को पूरा अवश्य देखें। यह वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट, काफ़ी खास और काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। इसलिए कुंभ राशि वाले जातकों से विनती है कि वीडियो को पूरा अवश्य देखें। उससे पहले माता रानी के सच्चे भक्तों से हमारी थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, थोड़ी सी विनती है कि आप कमेंट बॉक्स में माता रानी का जयकारा जय माता दी अवश्य लिखें। माता रानी आपके जीवन में बड़ा चमत्कार करने वाली हैं। इसके साथ ही जुलाई के महीने में आपको चार महत्वपूर्ण संकेत भी देने वाली हैं, जिनके कारण आपके जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में काफी बड़ा परिवर्तन होगा। आपके सुख साधनों में अवश्य ही बढ़ोतरी हो सकते हैं।
यह वीडियो कुंभ राशि वाले जातकों के होश उड़ा सकता है, क्योंकि आप जिस पर बहुत ज़्यादा यकीन कर रहे थे, बहुत ज़्यादा आप जिस पर ट्रस्ट कर रहे थे, अपने सारी की सारी बातों को जिसके साथ आप शेयर करते हैं या करते थे, जिसके साथ आप अपने सभी बातें, जैसे वो गरीबी हो, अमीरी हो, दुख हो, सुख हो, या फिर आपके दैनिक दिनचर्या में जिस भी प्रकार की जो भी समस्याएं हैं, आप अपने सारे के सारे राज को उनके साथ शेयर करते थे, उन व्यक्ति का सच्चाई इस महीने आपके सामने आने वाला है और आप उन व्यक्तियों का सच्चाई जानकर होश उड़ जाएगा, क्योंकि वो व्यक्ति आपका सिर्फ और सिर्फ फायदा उठा रहा था और आपके पीठ पीछे वो वार कर रहा था, आपके रिश्तों में वह दलाल और रिश्तों में दलाल वाला काम कर रहा था या रिश्तों में वह दरार पैदा करने की कोशिश कर रहा था। उनकी सच्चाई जानने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। दोस्तों, कुंभ राशि के जितने भी जातक हैं उनमें एक खूबी होती है, ये आप खूबी माने या फिर आप अपना कमियां मान सकते हैं या फिर आप अपनी बुराई मान सकते हैं, क्योंकि एक खूबी है, चाहे आपका समाज का कोई व्यक्ति हो, पारिवारिक व्यक्ति हो कोई या फिर कोई अन्य व्यक्ति हो, अगर वो आपसे इमोशनली तरीके से बात करें, अगर वो भावुक होकर बात करें तो आप उनकी बातों में फंस जाते हैं। ये यकीन मानिए आपके अंदर ये वाली क्वालिटी, ये वाली जो खूबी है या ये वाली बुराई अवश्य होंगी, क्योंकि कुंभ राशि के जितने भी व्यक्तित्व के जातक हैं उनके अंदर ये खूबी जरूर होती है कि कोई भी व्यक्ति अगर इमोशनल होकर आपसे बात करें, इमोशनल होकर आप पे अत्याचार भी क्यों न कर दे, आप हंसी खुशी उनके सभी बातों को यकीन मान लेते हैं और खुद को ही दोषी मानकर उनके ही सही मान लेते हैं, जो कि आपके अंदर के सबसे बुरी आदत है। क्योंकि कुंभ राशि में जातकों के लिए यह सबसे खतरनाक आदत होती है, जो कि उनके लिए ही ये आदत उनके परिस्थितियों को और ज़्यादा कठिनाइयों का सामना उनको करवा सकते हैं। मित्रों, ये अगर आपको ये खूबी है तो आप जान जाइए कि आपकी राशि सच्ची में कुंभ है, अन्यथा आप किसी और राशि के जातक हैं। अगर कोई व्यक्ति आपसे इमोशनली बात करे तो आप उनके चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाते हैं, उनके जो भी रहस्यमयी आप में अंदर होती हैं वो सारी की सारी उनके सामने आप अपनी बातों को कह सकते हैं और आप जो भी क्रियाकलाप कर रहे हैं, आप अपने दिनचर्या को छोड़कर उन्हीं के पीछे लग जाते हैं, उन्हीं को परेशानियों को अपना परेशानी मानकर उनको ही दूर करने में लग जाते हैं, जो कि सबसे गंदी आदत, सबसे बुरी आदत आप में यह है, जो कि कुंभ राशि वाले जातकों को दिन प्रतिदिन बर्बाद करता जा रहा है। आपको बताना चाहेंगे कि आप इन आदतों को अवश्य छोड़ें, अन्यथा भविष्य में इसको लेकर बहुत बड़ी परेशानियां उत्पन्न हो सकती हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप भावनात्मक होकर ना सोचें। सबसे पहले तो आपको बता दें कि आप भावनात्मक होकर ना सोचें, आप अपने बुद्धि और विकास का उपयोग करें तथा उन षड्यंत्रवादी व्यक्तियों के सामने आप उनका पोल खोल दें। आप बुद्धि और विवेक से कार्य करोगे तो यकीन मानिए आपका वह व्यक्ति स्वयं आपके आगे आ सकता है, जो भी आपके चिपनी चुपड़ी बातें करता है या जो भी आपको इमोशनली ब्लैकमेल करने की कोशिश करता है, वह आपके स्वतः ही आपके सामने आ और आप उनके साथ भी वही हरकत कर सकते हैं जो कई वर्षों से वो आपके साथ करता आ रहा है।
अगर आप बुद्धि का उपयोग करते हैं तो यकीन मानिए वो व्यक्ति स्वतः ही आपके सामने आएगा और वे आपके रिश्ते जो हैं उनसे टूट जाएंगे। और इसी कारण से परिवार वाले भी आप पर प्रसन्न रहेंगे, परिवार के लोग भी आपके सभी दुख तकलीफों में आपका सहयोग अवश्य करेंगे। परिवार की परिवार के लोग जो हैं वो आपको नई जिम्मेदारियां भी दे सकते हैं। मित्रों, परिवार में भी आपके दो तरह के लोग हैं, ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बता रहा हूं। आपको बताना चाहेंगे कि आपके परिवार में भी दो तरह के लोग हैं। एक जो कि आपके लिए अच्छाई सोचते हैं, जो आपके हर क्षेत्र में आपका सहयोग करते हैं, आपकी जो सफलता होती है उनमें वो खुशी मनाते हैं और आपके हर एक दुख तकलीफों में आपका सहयोग करते हैं। परंतु दूसरी ओर आपके परिवार में ही वह व्यक्ति हैं जो कि आपके लिए हमेशा बुरा चाहते हैं, आपको हमेशा नीचा गिराने का प्रयास करते हैं, व्यापार व्यवसाय में रोड़े अटकाने का कार्य करते हैं, या आपको हमेशा ऐसा इरिटेट या हमेशा ऐसा फील करवाने की कोशिश करते हैं कि आप में कोई ना कोई कमी जरूर है और हमेशा वो चाहते हैं कि आप असफल हों, हमेशा वो चाहते हैं कि आप आगे ना बढ़ें, तरक्की ना करें, व्यापार व्यवसाय आपका ना हो, आप भूखे मरें या फिर आपको तकलीफें ही तकलीफें रहें, ये दूसरा व्यक्ति चाहता है। परंतु उन व्यक्तियों को बताना चाहेंगे कि आप ऐसा ना सोचें। बुराई सोचने वाला करते क्या हैं कि वे आपके अच्छाई को ना देखते हुए आपकी बुराई को देखते हैं और आपके पीछे हमेशा हाथ धोकर पड़े रहते हैं कि कब आप गलतियां करोगे और कब आपको बात सुनाई जाए, कब आपको नीचा दिखाया जाए और कब आपको गलतफहमी या कब आपको ऐसा महसूस करवाया जाए कि आपने बहुत बड़ी भारी गलती कर दी है जिनको सुधारना मुश्किल है, जो कि वो बुरे व्यक्ति हमेशा आपके साथ ऐसा करते हैं। गलती से भी अगर कोई गलती हो जाता है आपसे तो उन्हीं के पीछे वे हाथ धोकर पड़ जाते हैं और वे इसी होड़ में ही लगे रहते हैं कि कब आपसे गलतियां हो और कब वे आप पर दबाव डाले, वे आप पर षड्यंत्र करने की कोशिश करें या आप पर हावी होने की कोशिश करें, आपको नीचा दिखाने का या फिर आपको ब्लैकमेल करने की कोशिश करें। ये आपके परिवार में ही होता है। यकीन मानिए ऐसा जरूर होता होगा आपके परिवार में और आपने अनुभव भी किया होगा। अगर अनुभव नहीं किया तो आप अपना करना स्टार्ट करिए, क्योंकि वही व्यक्ति आपके रिश्तों को खत्म कर रहा है, आपको परिस्थितियों को और ज़्यादा मुकाबले और ज़्यादा आपके जीवन में कठिनाइयां उत्पन्न कर रहा है। आप उस व्यक्ति से रिश्ता अवश्य तोड़ें, आपको बताना चाहेंगे। इसलिए आप इन व्यक्तियों से दूर होने के लिए अपने बुद्धि विवेक का उपयोग करें। इन व्यक्तियों से आप खास तौर पर दूर हो जाएं, क्योंकि यही व्यक्ति आपके राह में रोड़ा बनाते हैं, यही व्यक्ति हमेशा आपके सफलता देखना चाहते हैं, सफलता तो इनको आपके फूटी आंख भी नहीं भाती। इसलिए आप इन व्यक्तियों से दूर रहें और बुद्धि विवेक का उपयोग करें। यकीन मानिए ये व्यक्ति स्वयं ऑटोमेटिक ही दूर हो जाएगा। मित्रों, अब बात करें लव लाइफ की, तो ये वीडियो मेल और फीमेल दोनों के लिए है, मेल और फीमेल दोनों देख सकते हैं। लव लाइफ में भी आपको लव लव लाइफ में भी इस महीने थोड़ी सी आपको कठिनाइयाँ हो सकती हैं, क्योंकि आपका जीवन साथी प्रेमी या प्रेमिका को थोड़ा सा स्वास्थ्य में समस्याएं हो सकती हैं, वे थोड़े बीमार हो सकते हैं, जिनके पीछे आपको खर्च भी करना पड़ सकता है। आपको बताना चाहेंगे कि इस महीने अगर आपका जीवन साथी बीमार हो या फिर कोई बड़ी मुसीबत में है, या फिर आपने अक्सर ऐसा देखा होगा कि अगर आप जब भी उनको कॉल लगाते हैं वे आपका कॉल अटेंड नहीं करते हैं, ना ही वे आपका कोई ऐसी विपरीत परिस्थितियां जब रहती हैं तो आपका सहयोग नहीं करते होंगे, या फिर अक्सर आपने ऐसा देखा होगा कि आपका जब भी कॉल लगाना हो, जब भी आपको उनके बात करनी हो, या फिर जब भी आप अपने दुखनामा उनको सुनाना चाहते हैं तो वो किसी न किसी कोई ना कोई बहाना कर देते हैं और आपका कॉल, कॉल भी अटेंड नहीं करते, ना ही आपका दुखनामा सुनते हैं, ना ही आप में जो कमियां हैं, जो आपकी ज़रूरतें हैं उनको पूरा करते हैं। तो कभी-कभी ऐसा होता होगा कि आपका अगर कॉल वो अटेंड नहीं करता है तो आप उन पर शक करने लगते हैं और आपके अंदर शक की भावनाएं उत्पन्न हो जाती हैं, जो कि आपके अंदर सबसे बुरी आदत है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको बताना चाहेंगे कि आप उनकी भी जिम्मेदारियों को देखने का प्रयास करें, उनके पीछे भी बहुत जिम्मेदारियां हैं, आपको देखना है, बाल बच्चों को देखना है, माता पिता की देखभाल है, और भी कई सारे ऐसे क्रियाकलाप हैं जो कि इस वीडियो में नहीं बताया जा सकता। उनकी आप जरूर देखने का प्रयास करें कि वो आखिर क्या चाहते हैं, किस कारण से आपका कॉल अटेंड नहीं करते हैं, या फिर किस कारण है जो कि आपको आपके जीवन में थोड़ा सा सहयोग नहीं करते हैं। इसलिए उनकी भी भावनाओं को आप समझने की कोशिश करें, उनकी भी ज़रूरतों के हिसाब से उनको पूरा करने की अवश्य कोशिश करें, तभी आपके रिश्तों में मधुरता बनी रहेंगी। अन्यथा आए दिन कोई ना कोई परेशानियां आपकी हमेशा उत्पन्न होती रहती हैं, हमेशा आपको कोई ना कोई समस्याएं होती रहेंगी। इसलिए आपसे विनती रहेंगी हमारे कि आप ऐसी भावनाएं, ऐसे शक की भावनाएं अपने अंदर न करें, आपका दिन बेहतर बनेगा। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी। आपको किसी भी सवाल पूछना है।